samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव बीजेपी पर हल्ला बोलने का एक भी मौका नहीं छोड़ते हैं। हाल ही में अखिलेश यादव ने प्रदेश की कानून व्यवस्था पर बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि प्रदेश में कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज नहीं रह गई है। सूबे के मुख्यमंत्री के अपराध पर रोक लगाने के दावे और वादे फेल हो रहे हैं। आज अपराधी बेखौफ होते जा रहे हैं क्योंकि बीजेपी के राज में यूपी हत्याओं का प्रदेश बन गया है। तो वहीं अखिलेश ने एक बयान में कहा कि प्रदेश के प्रधानमंत्री बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देते हैं, लेकिन बीजेपी के राज में बेटियां ही सबसे ज्यादा असुरक्षित हैं, क्योंकि जब देश में 15 अगस्त का जश्न मन रहा था तब उत्तर प्रदेश के तमाम जिलों में शर्मनाक घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा था। अखिलेश यादव ने कई घटनाओं का जिक्र करते हुए बताया कि बाराबंकी में 16 साल की किशोरी के साथ दुष्कर्म हुआ, इसके बाद उसकी हत्या कर दी गई। ये घटना टीके तराई नगर थाना क्षेत्र की है। कानपुर के बिठूर में भी एक किशोरी के साथ दुष्कर्म हुआ, जिसमें किशोरी ने ही आत्महत्या कर ली। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एक छात्रा मंचलों से इतना परेशान हो गई कि उसने स्कूल जाना ही छोड़ दिया। हाथरस में एक छात्रा से दुष्कर्म किया गया, तो वहीं संभल में नाबालिग लड़की से छेड़खानी की घटना हुई। ग्रेटर नोएडा से एक मामला सामने आया जिसमें एक महिला को कार से अगवा कर दुष्कर्म किया गया। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि सहारनपुर में अवैध खनन रोकने पर पुलिस पर जेसीबी चढ़ा दी गई। इटावा में बदमाशों ने डिप्टी जेलर पर हमला कर दिया। लखनऊ में वायरलेस चौराहे पर एक सिपाही पर बाइक चढ़ा दी गई। शाहजहांपुर में एसडीएम और सीओ के घर लोगों ने हंगामा कर दिया। गाजियाबाद में सब इंस्पेक्टर ने और बिजनौर में सिपाही ने खुदकुशी कर ली। ये सभी घटनाएं उत्तर प्रदेश में बिगड़ती कानून व्यवस्था की ओर इशारा कर रही हैं। आज प्रदेश में हालात ऐसे हो गए हैं कि जेलों से भी आपराधिक गतिविधियां चल रही हैं। उन्नाव में उंगू नगर पंचायत अध्यक्ष ने अपने विज्ञापन में प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, मुख्यमंत्री के साथ हत्या बलात्कार के आरोपी विधायक की फोटो लगाकर दिखा दिया है कि बीजेपी ही अपराधियों की पनाहगाह है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए news nasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ news nasha.